वेलकम तो एलेक्ट्रोनिक वोकेशनल आज दीस वीडियोच आपा शॉर्ट क्वेशन्स करांगे ट्रेट 2 चैप्टर 5 पावर सप्लाई फर्स्ट क्वेशन है SMPS दी फुल फॉर्म दसो S for switch, M for mode, P for power, S for supply, switch mode, पावर सप्लाई Question number 2, Linear power supply ते SMPS वीचों केड़ी सप्लाई वद लायब दायक है SMPS दी आडवांटे से ज्यादा नहीं as compared to linear power supply सो लाब दायक है SMPS Third question, SMPS वीच स्विचिंग ली केड़ा कंपनेंट वर्तिया जानदा है SMPS दे वीच ट्रांजिस्टर या फिर मॉस्फेट दी वर्तो किती जानदी है SMPS दी efficiency किन्नी है पावे सरकेट सानू किन्ने परसेंट किन्नी efficiency दिन्दा है 80 to 90 percent Question number 5, SMPS दे लाब दसो जड़ी SMPS पावर सप्लाई है इसदा साइज बहुत ही छोटा हुंद है इसदा वेट काट है एदा अपना पावर खर्चा बहुत काट है एदे कंपनेंट्स दी कॉस्ट काट है जिसकर के ए सरकेट सस्ता बंद है इसदी efficiency ज्याद है इसदे विच हीट पैदा बहुत काट हुंदी है एज याँ अडवांटिजेज ने Question number 6, SMPS दी इकहान नहीं दसो SMPS दे विच एक दो कमीयां भी ने पहली कमी है कि इसदे विच ट्रांजिस्टर लगे होन करके noise पैदा हुंदा है, shore पैदा हुंदा है Next है के दा सर्किट बनाणा complicated है इस विच बहुत सारे components उन्दे ने सो इस सर्किट नो create करना एक गुंजलदार कम है Question number 7, SMPS दी आँ किसमा दसो DC to DC converter, AC to DC converter, flyback converter, forward converter Question number 8, SMPS दा सर्किट की करदा है AC नो pure DC दे विच बदलदा है Question number 9, inverter किस कामली वर्तिया जानदा है बैटरी विच जड़ी DC स्टोर हुंदी है उसनों AC दे विच बदलदा है यथे inverter में सर्किट दी गल का रहे है जड़ा inverter सर्किट है बैटरी विच जिन्नी वी DC स्टोर हुंदी है उसनों AC च कनवर्ट करदा है Question number 10, inverter काम की करदा है उन में inverter दिखल का रहे हैं जेड़े अपन करांच inverter वर्त दे हैं ये सानों बैक अप सप्लाई दिन्दा है जड़ो साड़ी AC में सप्लाई चली जानदी है फेलियर हो जानदी है तो साड़े का रधी सप्लाई इन्वर्टर तो मिलनी शुरू हो जानदी है पा आवे सानों बैक अप दिन्दा Question number 11, UPS ती फुल फॉर्म दसो यूफार अनिंटरॉप्टेट पावर सप्लाई Question number 12, UPS अते इन्वर्टर दा फर्क दसो दोनों ही सानों बैक अप दिन्दे ने फर्क दोना दा एए है कि इन्वर्टर जो दों काम करना शुरू कर दे तो साड़ी पावर सप्लाई एक दो मिनट ली आफ हों दी है लेकिन UPS दे विच डिले बहुत ही काट है जिड़ा सानों मसूस नहीं हों दा नाल दी नाल सानों बैक अप मिल जान दा है अप पा कह सकते या कि इन्वर्टर दा दिले वद है जदके UPS दा दिले बिल्कुल ना मतर है कोशें नमबर 13 किस नाल बिना दिले दे बैक अप मिल दा है UPS दे नाल लगपग ना दे ब्राबर ये दा डिले हुन दै तो अपपा कह सकते हैं कि UPS नाल सानु बैकप जल्दी मिल दै बिना डिले तो मिल दै Question number 14 Inverter किते वर्त दियां? Inverter आम तो अरते हैं सी करां विच वर्त दियां, दुकाना विच वर्त दियां होम अंप्लाइंसे दे बैकप ली वर्त दियां Question number 15 UPS किते वर्त दियां? UPS उत्थे वर्त दियां जान दा है जिते असी बिल्कुल भी डिले नी चाहन दे जिमें के कंप्यूटर स्पोर्स आपा कंप्यूटर ते काम का रहे हैं UPS आन हो जेगा अगर लाइट चली जान दी है तो साड़े को समा होएगा कि असी अपना डाटा सेव कर सकीए एक सेकंड ले भी सप्लाई साड़ी आफ नहीं होईगी या फिर हॉस्पिटल दे विछ ICU किसे क्रिटिकल पेशेंट ते क्योंकि एदेना डिले बिल्कुल जीरो है सानुलगा तार सप्लाई मिल दी है Q16 UPS नहीं किसमा दसो Online UPS, Offline UPS, Interactive UPS Q17 इनवर्टर रते UPS दा स्विचिंग समा दसो स्विचिंग समा की हुन दै ओ समा जो तो पावर सप्लाई फेल होगी सानुल बैक अप इनवर्टर या UPS तो मिल दी है जिनना समा साथे सर्किट नू इस स्विच्चोवर करननू लग दै उसनू स्विचिंग समा के हाचन दै इनवर्टर ली जेड़ा हुन दै 500 milliseconds यूपीएस ली जेड़ा हुन दै 3 to 8 milliseconds विच्चोवर केड़ा सर्किट लोड नू सुरख्या दिन दा है यूपीएस इस साथे सर्किट नू प्रोटेक्शन भी साथे लोड जिनिया वीची जान कनेक्टिड ने उनू प्रोटेक्शन भी प्रोवाइड कर दै अगर कोई स्पाइक आजे जब वोटेज वद कट आजे ता यूपीएस नाल दी नाल में नू अपने अप कट आफ करके यूपीएस से जेड़ा बैक अप है ओदे नाल साथे लोड नू जोड दन दा question number 19 यूपीएस विच एनरजी स्टोर करन ली की लग गया हुंद है यूपीएस दे विच बैटरीस या फिर फ्लाइवील्स या फिर सूपर कपेस्टर वरते जानेने जेड़े के डीसी नू स्टोर करके रख देने question number 20 offline UPS दा दूसरा ना दसो offline UPS दा दूसरा ना आया stand by UPS question number 21 rectifier की कर दे rectifier AC नू DC दे विच बदलदा है question number 22 online UPS दा दूसरा ना दसो इस दे विच conversion दोवार हुंदी है so इस करके इस दा दूसरा ना आया double conversion method question number 23 offline अते online UPS विच सस्ता साधन केड़ है offline UPS थोड़ा सस्ता मिल दा है as compared to online question number 24 cooling system केड़े UPS विच लगाना पेंदा है व्यासे ता cooling system दूसरा दे विच लगदा है लेकिन offline UPS दे विच आपका कह सकते हैं कि heat sink या cooling system छोटा लगदा है और जेड़ा साधा online है उस दे विच वड़ा heat sink वड़ा cooling system लगवाना पेंदा है क्योंकि उदे विच सर्किट लगातार on रंदा है question number 25 offline अते online UPS विच किस दा switching समा कट है online UPS था question number 26 केड़े UPS नाल लोड नूं सिद्धी पावर दित्ती जान दी है offline UPS दे विच main supply अते लोड सिद्धी आपस दे विच connected हुन देने question number 28 heat sink केड़े UPS विच लगदे हन online दे विच छोटा लगदा है offline दे विच वड़ा heat sink लगदा है उस दे विच heat ज्यादा पैदा हुन दी है question number 28 किस UPS विच supply याते लोड आपस विच isolate हुन देने पावर सिद्धे तोरते जुड़े नहीं हुन दे विच चुन दे कोई होर सरकेट ओन दा online UPS question number 29 केड़ा UPS लगदा चलदा रहन दे online UPS हमेशा on रहन दाएगा ओदे विच चाहे supply होवे ना होवे लोड नू जिड़ा करांट मिल दा है ओ थूदा बैटरीज ही होके जान दा है question number 30 केड़ा UPS वद एफिशेंट अते reliable है offline UPS so एसी गे अपने question trade 2 chapter 5 दे मिल दे हां next video next topic नाल thank you प्राइब लोड़ा